देखो एक है वन अपॉन में एक्स का ग्राफ, ठीक है ना, ये कैसे बनता है ये देखिएगा। यानी कि ये देखो ये चीज़ें ना, ये ऐसे तो देख पाना बहुत ही, यानी कि ग्राफ बहुत ही छोटे छोटे वैल्यूज़ पे हैं, तो उनकी माइनर माइनर वैल्यूज़ आती हैं, ठीक है। तो देखो भाई क्या है, तो यहाँ से आप देखो आपके पास में देखो फंक्शन तो आपके लिए क्या है कि वन अपॉन में एक्स है, ठीक है, और ये डिफाइन कहाँ से कहाँ के बीच में है। देखो इसने बोल रखा है कि जो अपने पास जो फंक्शन है वो आर से आर माइनस जीरो से आर पे डिफाइन है। तो यहाँ से जो अपना फंक्शन है वो डिफाइन कहाँ से, आर में से आर माइनस का जीरो से लेके आर पे डिफाइन है। इसका मतलब डोमेन इन्होंने दे रखी है भाई, यानी कि आर माइनस जीरो होगा, यानी फंक्शन कहाँ पे होगा। यदि आपने यहाँ पे जीरो दे दिया तो ये अनडिफाइन हो गया, infinite, that means not define this function. So we have take the domain is right place. तो यहाँ पे अपनी जो डोमेन आएगी आर माइनस जीरो आएगी, ठीक है। अब देखते हैं आगे, अब इसमें देखो वही काम करना अपने को, तो भाई यहाँ पे एक्स आएगा और यहाँ पे एक्स आपका ऊपर ही दिया हुआ ना अपने को। तो यहाँ से देखो पहले हम वैल्यू पुट पुट तो करेंगे ना यहाँ पे, तो यहाँ से क्या आएगा, एक्स की वैल्यू देखो आपके लिए क्या है, एक्स की वैल्यू कहाँ से रखना पसंद करोगे, वाई, यानी वन पे रखना पसंद करोगे तो वन रख लो भाई, यहाँ पे एक्स की वैल्यू वन पे वन, और यदि आप वन पॉइंट और यहाँ पे यदि थ्री पे लिखना चाहो तो थ्री भी दे दो यहाँ पे, ठीक है। तो अब, अब मैं देना चाहूँगा भाई इसको x equal to one point five, तो y इक्वल टू कितना आएगा, वन अपॉन में ऊपर से नीचे जाएगा टेन, तो ये फिफ्टीन। तो देखो क्या डिवाइड हो रहा है, इसकी वैल्यू कितनी आएगी ज़ीरो, हंड्रेड लगेगा, तो देख लीजिएगा कि कितना आने वाला है, तो ये आएगा सिक्स, ठीक है, सिक्स आएगा ना, ये देख लो, यानी यहाँ पे आएगा तो ये थर्टी, थर्टी आएगा और सिक्स आएगा तो नाइन आ जाएगा, तो ये यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स। फिर आगे देखो क्या बचा, यहाँ पे टेन बचा, अगेन जीरो पॉइंट सिक्स ही बचेगा, ठीक है, ये बात है। यहाँ पे फाइव फाइव अपॉन में ये है, हाँ टू अपॉन में थ्री, वही बात है। तो यहाँ से अब देखो एक आ गया, फिर टू दे दो यहाँ पे, एक्स इक्वल टू टू, तो वाई इक्वल टू टू पे वैल्यू कितनी आएगी भाई, one by two, that means यहाँ पे आएगा zero point zero point five zero, ठीक है। यहाँ पे इसी में अब देखो और क्या है भाई अपने पास, देखो नेगेटिव वैल्यू भी रखनी है, तो यहाँ पे देखो वन बाई थ्री, यहाँ से x equal to y equal to one by three, इसकी वैल्यू आएगी zero point zero, zero point three three, तो यहाँ पे आएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री और यहाँ पे आएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आपके लिए आएगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, ये ठीक है यहाँ पे।
ठीक है, वन बाई और इसकी वैल्यू टू से है तो इसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है, यहाँ पे ठीक है सब कुछ। अब देखो जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव यदि एक्स की वैल्यू आप क्या रखते हो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव रखते हो तो वाई की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो पॉइंट फाइव इक्वल टू आपके लिए क्या है कि ऊपर तो टेन आ गया नीचे फाइव आ गया, रुकिए रुकिए सॉरी सॉरी, तो नीचे आएगा जीरो पॉइंट फाइव तो ऊपर आएगा टेन, टेन बाई फाइव, अरे अगेन हाँ ठीक है, यहाँ पे कितनी आएगी इसकी वैल्यू टू, ये देखो टू आएगी। और यहाँ से देखो आगे देखो जीरो पॉइंट, यदि आप क्या रखोगे तो यहाँ से y की वैल्यू कितनी आएगी zero point two five equal to hundred by twenty और ये कितना आएगा फोर, तो यहाँ से फोर आने वाला है। फिर यहाँ पे कितना आएगा माइनस का, देखो यहाँ पे माइनस का टू आएगा और यहाँ पे माइनस का वन आएगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। और ये देखो इसकी का देखिए यहाँ पे क्या आएगा माइनस का जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स और टू का डिवाइड करोगे तो माइनस का जीरो पॉइंट फाइव सिक्स यानी जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। इस प्रकार से हमने क्या देखी इनकी वैल्यूज देखी है भाई, ठीक है। ये उनकी बेसिक सी कैलकुलेशन है जो आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अब इनका ग्राफ की बारी आती है भाई, ग्राफ कैसे इस प्रकार से हम आगे तक तो जा सकते हैं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है भाई, इस प्रकार से इनफाइनाइट तक जा सकते हैं क्योंकि रियल में खेल रहे हैं ना कि आर में से जीरो ही आप क्या कर रहे हो माइनस कर रहे हो ओनली, ठीक है, इसलिए। अब देखो इसका ग्राफ देखते हैं भाई यहाँ पे, ठीक है, ये अब देखो भाई क्या क्या आपके लिए, देखो पहली बात तो आपको यहाँ पे वन है, यहाँ पे आपका वन है। फिर देखो आपके लिए देखो अब की बार जो वैल्यूज आने वाली है वो जो पॉजिटिव नंबर्स है ना उनके लिए तो बहुत ही यहाँ पे आपको वन ही लेना पड़ेगा और इसके अलावा आपके लिए कोई चारा नहीं है ना। रुकिए रुकिए, यहाँ पे ले लो आप तो वन, फिर देखो वन, वन के बाद में आपके लिए वन पॉइंट फाइव, फिर आपके लिए यहाँ पे टू, फिर आपके लिए यहाँ पे थ्री, ठीक है। फिर इसके बाद में देखिएगा कि यहाँ पे नेगेटिव में क्या क्या है आपके पास वाई में, रुकिए रुकिए, यहाँ पे है जीरो पॉइंट फाइव, अगेन देखते हैं भाई, यहाँ पे थोड़ा सा गैप ज़्यादा करना पड़ेगा हमें। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, पहले तो यहाँ पे 0.5 ले लो, फिर यहाँ पे 1 ले लो, फिर यहाँ पे 1.5 ले लो, फिर यहाँ पे आप 2 ले लो, फिर इसके बाद में लेना चाहो तो 3 ले लो, ठीक है। अब आगे, अब देखो नेगेटिव में वैल्यू सोचनी पड़ेगी ना अपने को, और इसमें तो और भी वैल्यूज़ हैं अपनी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ले लो, बहुत ही छोटी वैल्यू है 0.25, फिर यहाँ पे आओ, फिर यहाँ पे माइनस, फिर यहाँ पे माइनस का 1, फिर यहाँ पे माइनस का 1.5, फिर इसके बाद का माइनस का 2, ये तो इसमें कैसे ग्राफ बनने वाले वो देखिएगा आप। तो यहाँ से आप माइनस वन दे दो, यहाँ पे 2 और यहाँ पे 3 4, इस तरीके से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भी वैल्यू पुट करो 1 2 3 4 5 इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करने वाले हम, देखो 0.5 पे वैल्यू कितनी है आपकी 2 ये, और 1 पे वैल्यू कितनी है भाई 1, ठीक है। और इसके 1.5 पे वैल्यू कितनी है आपकी, 1.5 पे वैल्यू है आपकी यहाँ से थोड़ा सा हाफ से थोड़ी सी ज़्यादा, फिर 2 पे कितनी है हाफ, तो ये आया आपका हाफ। फिर इसकी वैल्यू तो यहाँ पे आएगी भाई, यानी कि यहाँ पे लेट कर लो भाई 3 की वैल्यू, वन बाई थ्री की वैल्यू, ठीक है। अब देखो इसी प्रकार देखो आगे जब भी वैल्यू देखो इसके पास जाएंगे तो वैल्यू बढ़ेगी, ये बात है। तो यहाँ से जो ग्राफ ड्रॉ होगा देखना, थोड़ा सा बनावट आपको समझ में आनी चाहिए भाई, इस तरीके से हम बना रहे हैं, ये ग्राफ ऐसे कैसे बन रहा है, इसके पीछे का लॉजिक यही है भाई इस तरीके से, क्योंकि हम इसके बहुत ही पास में आएंगे ऐसे, इस तरीके से हम चल रहे हैं भाई इसमें, ठीक है। अब नीचे वाले में देखिएगा आपके लिए 0.5 पे वैल्यू कितनी है भाई, माइनस का 2 है, ठीक है, इसके रिस्पेक्ट में। और फिर आपके लिए 1 पे माइनस वन है, फिर आपके लिए देखिएगा कि और यहाँ पे 1.5 पे वैल्यू है आपके लिए हाफ से थोड़ी सी ऊपर, ठीक है। फिर इसके लिए नीचे थोड़ा सा इसके यहाँ पे आएगा 2 पे ना, 2 पे वैल्यू है आपकी यहाँ पे, इस 2 को थोड़ा सा ऊपर राइट डाउन कर दो भाई, ये 2 और ये यहाँ पे इसका हाफ वैल्यू, ठीक है। ये ग्राफ देखो इस तरीके से आएगा, इसके पास में से आएगा, इस तरीके से। तो ये जो ग्राफ है कि थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा कि वैल्यू अगेन लिखते हैं हम, तो यहाँ पे माइनस और यहाँ पे 1.5 पे वैल्यू आएगी अपनी ये, और फिर देखिएगा कि 2 पे वैल्यू आएगी ये, ठीक है। और यहाँ पे 0.5 पे कितनी वैल्यू है आपकी, माइनस का 2। तो इस तरीके से देखो, इस तरीके से वैल्यू क्या आएगी, डाउन होती हुई आएगी ये। तो इस तरीके से ये ग्राफ बनता है भाई, ठीक है। तो ये आया वन अपॉन में एक्स का ग्राफ। चलिए ठीक है, यहाँ तक की बातें आई होप आपको क्लियर होंगी सब कुछ। तो वैल्यूज़ कैसे आ रही है, कैसे ये ग्राफ बन रहा है, ये देखो जब भी आप अपनी कॉपी में बनाओगे, अच्छे माप लेके बनाओगे तो अच्छा ही बनेगा, लेकिन हम तो देखो एक्यूरेट तो है नहीं ये, क्योंकि ये सब कुछ ये आपको फील देने का काम हो रहा है भाई, इस तरीके से ग्राफ बन रहा है एक्चुअल में, ठीक है। अब।